इस वक्त की बड़ी खबर आपको आते हैं कि चेन नहीं में बड़ा प्लेन हाथ सा तल गया है जानकार के मताबिक इंडिकों का विमान लेंडिंग के लिए चेन नहीं एरपोर्ट पहुचा था जिसके बाद प्लेन ने लेंडिंग के लिए जैसे ही रन्जवे को चुआ वैसे ही प्लेन लड़ खड़ा गया हाला कि पाइलेट की सूजबू से बड़ा हाथ सा तल गया है मैं आपको बतादे हैं कि चेन नहीं में फेंगल तूफान का असर दिख रहा है फेंगल तूफान के कारण अब कई इलाकों में बादिश भी शुरू हो गई है इस वक्त की बड़ी खबर आपको बताते हैं कि चेन नहीं में बड़ा प्लेन हाथ सा तल गया है जानकार के मताबिक इंडिकों का विमान लैंडिंग के लिए चेन नहीं एरपोर्ट पहुचा था जिसके बाद प्लेन ने लैंडिंग के लिए जैसे ही रन्जवे को चुआ वैसे ही प्लेन लड़ ख़़ा गया हाला कि पाइलेट की सूजबूस से बड़ा हाथ सा तल गया है मैं आपको बतादे हैं कि चेन नहीं में फेंगल तूफान का असर दिख रहा है फेंगल तूफान के कारण अब कई इलाकों में बादिश भी शुरू हो गई है इस वक्त की बड़ी ख़बर आपको बताते हैं कि चेन नहीं में बड़ा प्लेन हाथ सा तल गया है जानकार के मताबिक इंडिकों का विमान लैंडिंग के लिए चेन नहीं एरपोर्ट पहुचा था जिसके बाद प्लेन ने लैंडिंग के लिए जैसे ही रंजवे को चुआ वैसे ही प्लेन लड़ ख़डा गया हाला कि पाइलेट की सूजबू से बड़ा हाथ सा ठल गया है मैं आपको बता दें कि चेन नहीं में फेंगल तूफान का असर दिख रहा है फेंगल तूफान के कारण अब कई इलाकों में बादिश भी शुरू हो गई है